दिल्ली में अगले साल होने वाले विधान सभाचुनाव की तैयारी शुरू हो चुकी है। दिल्ली सरकार की मंत्री और आम आद्मिपार्टी नेता आतिशी ने एक प्रेस कॉंफरेंस कर भाजपा पनिशाना साधा है। मंद्री आतिशी ने कहा कि 2020 के दिल्ली विधाव सभा चुनाव में भाजपा ने 45 पार का नारा दिया था लेकिन 8 पार ही सीमित रहे गई थी जिस प्रकार के शडियंत्र भाजपा लगातार कर रही है इतना ही नहीं उन्होंने दावा करते हुए कहा कि मैं आज आपको पूरा विश्वास के साथ कह रही हूं कि अगर भाजपा को 2025 में एक सीट भी आ गए तो यह उनके लिए बहुत बड़ी बात होगी साथ ही क्या कुछ कहा सुनिए केंद्र सरकार दुवारा अपॉंटेड चीफ सेक्रेटरी ने ये लिखित में दिया है कि टीचर्स की ट्रांसफर प सरकार के नुमाइंदे LG साहब के अधिकार शेत्र में आते हैं तो यह बिलकुल साफ है कि भारतिये जनता पार्टी का शड्यांत्र था लेकिन जब उन्हें समझ में आया कि शड्यांत्र के खिलाफ आम आदमी पार्टी लड़ती रहेगी तो वह अपने घडियालों आसू ब दौराकर रही ट्रांस्टी केंगर सरुकार दौरा की उनके एजी साहब दौरा की घडिया और हैर्टी साहब के आदेश की मैं तो उनसे ये भी पूछूँगी अगर LG साहब के पास पावर नहीं थी ट्रांसफर की और हमारे पास पावर थी तो LG साहब ने ट्रांसफर ओर्डर वापस लेने का अदेश कैसे दे दिया उसकी पावर उनके पास कहां से आ गए देखें जो सचाई होती है ना इसमें बहुत ताकत होती है सचाई आखिरकर पूरे देश के सामने पूरी दुनिया के सामने आही जाती है और भारतिय जन्ता पार्टी का ये शड्यांत दिल्ली के सरकारी स्कूलों को तबाह करने का शडियांत राजदेश के सामने आ गया भारतिय जंता पार्टी ने एक मिशन किया था 2015 उस मिशन का सक्सेस रेक था 3 out of 70 फिर भारतिय जंता पार्टी ने कहा था उनका एक बना मिशन मिशन 2020 और उन्होंने कहा था अब की बार 45 पार 45 पार करने निकले थे आठ पर सीमित रह गए अब 2025 में जिस प्रकार के कांड वो लगातार कर रहे हैं दिल्ली वालों को परिशान करने के लिए चाहे वो अपनी हर्याना सरकार के माध्ध्यम से दिल्ली का पानी रुखवाना हो चाहे दिल्ली के सरकारी स्कूलों को खराब करने का शड्ययंत्र हो चाहे अपने अफसरों के माध्यम से अपने एलजी साहब के माध्यम से महला क्लिनिक की दवाईयां रोकना हो OPD के डेटा एंट्री ऑपरेटर्स को हटाना हो जितने शड्ययंत्र भारतिय जनता पार्टी रचेगी उतना जोर की तमाचा दिल्ली वाले उन्हें मारेंगे मैं आपको आज पूरे confidence से बता रही हूं कि अगर भारतिय जनता पार्टी की एक सीट भी 2025 में आ गई तो उनके लिए बहुत बड़ी बादी